हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज जो मैं आपको टेक्निक बता रहा हूँ दोस्तों, व्हाट्सएप यूजर्स के लिए, खासतौर पे iPhone पे जो लोग व्हाट्सएप चला रहे हैं वो आपको बहुत काम आएगी और डे टू डे लाइफ में आप इसका बेहतरीन इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको मजा आ जाएगा अपने iPhone के ऊपर व्हाट्सएप यूज़ करने में। iPhone पे जो लोग व्हाट्सएप यूज़ करते हैं वो लोग को बहुत सारी शिकायत होती है कि भाई हमने किसी को अगर फोटो भेजना है, हम लोग कोई ट्रिप पे जाते हैं, वहाँ पे सामने वाला iPhone यूज़र नहीं है, हमारी जो ट्रिप के फोटोज़ है वो हमको शेयर करनी है, तो यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है फोटो का वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रेस कर देता है व्हाट्सएप। जैसे यहाँ पे मेरा एक फोटो है आज का, तो इसको मैंने शेयर किया है अपने कॉन्टैक्ट के साथ और इसका रेजोल्यूशन तो ड्रॉप हो गया। तो मैं इसको किस तरीके से जो है फुल रेजोल्यूशन में भेज सकता हूँ। अब बहुत सारे चैनल्स पे आपने देखा होगा, बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा एक टेक्निक जहाँ पे ये फोटो को जो है सेव टू फाइल्स करते हैं और उसके बाद उसको सेंड करते हैं। तो उसमें भी जो है आपको काफ़ी टाइम लग जाता है, बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व है और उसके बाद जो फोटो सेंड होती है वो हाई रेजोल्यूशन की नहीं होती। मैं बताता हूँ आपको कैसे। यहाँ पे लोग जो तरीका बताते हैं उसमें आपको फोटोज़ में चले जाना होता है और फोटोज़ में जाने के बाद जो भी फोटो आपको शेयर करनी है उसको यहाँ पे शेयर आइकन से जो है क्लिक करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि सेव टू फाइल्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने मिलता है। नीचे सेव टू फाइल्स कर लेते हैं, फाइल मैनेजर के अंदर वो सेव हो जाती है। उसके बाद यहाँ से निकल जाते हैं, व्हाट्सएप में चले जाते हैं, व्हाट्सएप में आपके फेवरेट कॉन्टैक्ट के पास चले जाते हैं, उसके बाद ये प्लस आइकन दबाते हैं, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स पे टैप करते हैं। डॉक्यूमेंट्स पे टैप करने के बाद ये फोटो यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और ये फोटो जो है हम सेंड करते हैं यहाँ से। तो इसका जो ओरिजिनल फॉर्मेट है उसमें वो सेंड होती है। लेकिन यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो सिर्फ 888 KB की फोटो ही शेयर हुई है, यानी कि इसको भी व्हाट्सएप ने जो है कॉम्प्रेस किया। लेकिन हम अनकॉम्प्रेस्ड फोटो जो है वो भेजना चाहते हैं एज अ PDF अगर हम भेजना चाहते हैं तो किस तरीके से हम भेज सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने यही फोटो को भेजा है और ये 9.7 MB की फोटो गई है, यानी कि जो ओरिजिनल साइज है फोटो का वो यहाँ पे चला गया। और विदाउट इतने सारे स्टेप्स के, क्योंकि इतने सारे स्टेप्स करने का टाइम किसके पास है, एक एक फोटो सेव करो उसके बाद ये सब झमेला करते रहो। तो यहाँ पे फाइल्स का जो है इस्तेमाल हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे, फाइल्स एप्लीकेशन का। यहाँ पे फोटो को डायरेक्टली हम PDF बना के एक सेकंड के अंदर जो है शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले फोटो एल्बम ओपन कर लीजिए, उसके बाद जो फोटो शेयर करना है उस पर चले जाइए, उसके बाद शेयर बटन पर टैप कीजिए, उसके बाद आपको सीधा नीचे चले जाना है, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन है, प्रिंट पे टैप कीजिए। यहाँ पे ये फोटो इस तरीके से ओपन हो जाएगी। इसको जो है दो फिंगर से जूम इन कीजिए, PDF बन गई। यहाँ पे PDF बनने के बाद ये शेयर आइकन पे टैप कीजिए, उसके बाद आपको सीधा व्हाट्सएप पे क्लिक करना है और जो भी आपका कॉन्टैक्ट है उसको ये चीज़ शेयर कर देनी। जैसे यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट है, नेक्स्ट पे मैंने टैप किया, ये फोटो जो है एज अ PDF सेंड हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए टाइम भी ज़्यादा लग रहा है शेयर होने के लिए, क्योंकि ये 10 MB के आसपास की फ़ोटो है। अभी आप देखेंगे किस तरीके से ये फोटो शेयर होती है। तो यहाँ पे अगेन हम जो है व्हाट्सएप में चले जाते हैं, उसी कॉन्टैक्ट के अंदर जो हम लोग यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे ये फोटो जो है 9.7 MB की सामने वाले की तरफ जो है वो शेयर हो गई। अब सामने वाले के पास अगर एंड्रॉइड फ़ोन है तो वो इजीली कर सकता था, लेकिन अब आपके पास iPhone है तो आप भी जो है इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे एंड्रॉइड फ़ोन पे जो मैंने ये चीज़ सेंड किया है वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये फोटो एज अ PDF यहाँ पे सेंड हुई है और ये HEIC वाली जो फोटो हमने सेव टू फाइल्स करके शेयर की थी वो सिर्फ 888 KB की है। तो बहुत ही सिंपल और ईजी मेथड है। कोई भी फोटो जो है, चाहे किसी डॉक्यूमेंट का हो चाहे किसी पर्सन का हो, आप एक क्लिक से जो है उसको PDF बना सकते हैं और PDF बना के सामने वाले को सेंड कर सकते हैं अपने iPhone के व्हाट्सएप से। बहुत ही ईजी, बहुत ही सिंपल ट्रिक है।
फिर से एक बार बता देता हूँ ताकि आप लोग को जो है समझ में आ जाए। यहाँ पे जो भी फोटो है आपकी उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। सपोज ये एक फ़ोटो है या फिर कोई भी फ़ोटो है, आप उसको सिलेक्ट कीजिए। जैसे ये फोटो है, इसके बाद इस पर शेयर पे टैप करेंगे, सबसे नीचे चले जाएंगे, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन है। प्रिंट पे टैप करने के बाद इस फोटो को जो है इस तरीके से जूम इन हम करते हैं दो फिंगर्स के साथ और ये बन गई PDF। PDF बनने के बाद इसको शेयर कीजिए, चाहे व्हाट्सएप, चाहे मेल, चाहे मैसेज के ज़रिए से अपने कॉन्टैक्ट पे, और ये जाएगी एज अ PDF हो जाएगी शेयर सामने वाले की तरफ। और सेव टू फाइल्स करके इसको PDF के फॉर्मेट में अपने iPhone में ही आप सेव करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.